जय माँ। कुणाल श्वास नली के दम से पीड़ित था। जब विंटर होता था तो वो महीने में वह मृत्यु के बहुत ही नज़दीक पहुँच जाता था। कुणाल को श्री माता जी की व्यक्तिगत मुलाकात लेनी थी। माताजी के रूम में दाखिल होते ही कुणाल कुछ पगरव सुनने लगा। श्री माताजी उनकी ओर आ रही थी। श्री कुणाल ने नमन किए और श्री माताजी ने अपने दोनों हाथ कुणाल के मस्तक पर रखकर आशीर्वाद दिए। कुणाल ने अपनी बिगड़ती हुई तबीयत की बात छेड़ी और कहा, ऐसे दर्द में जो तीव्र दवाएँ डॉक्टर देते हैं, वो मैं लेना नहीं चाहता हूँ। श्री माँ, आप मुझे मार्गदर्शन दें। श्री माता जी अच्छी तरह से जानते थे कि कुणाल कोई भी वैद्यकीय सारवार के बिना इस दर्द के अटैक से सफलता से बाहर निकलने के लिए सक्षम नहीं है। लेकिन श्री माँ कुणाल में प्रकट हुए इस नए आत्मविश्वास के ऊपर भी पूरा विश्वास करना चाहते थे। इसलिए श्री माँ इतना बोले, शारीरिक दर्द की बाबत में जो डॉक्टर से हम पीछा छुड़वाना चाहते हैं तो हमारे पास बहुत बड़े प्रमाण में सहन शक्ति का संचय होना चाहिए। कुणाल ने आग्रह रखा कि मैं श्री माता जी की शक्ति का आवाहन करूँगा और एक साबुत व्यक्ति बनकर बाहर आऊँगा। कुणाल के इस शब्दों के साथ ही जाने श्री माता जी चेतना के कोई अन्य प्रदेश में चले गए और खूब शांत आवाज में बोले, जो खुद का सामान्य जीवन जीते जीते बीमार होते हैं, उनको डॉक्टर मदद रूप हो सकते हैं, परंतु औरों के लिए बहुत मदद रूप नहीं हो सकते। जो योग के मार्ग पर चल पड़ते हैं, उन्हें जागृत रखना के लिए ही तो रोग भेजे जाते हैं। जब उनकी जरूरियात पूरी हो जाएगी, तब ये सब दर्द वापस ले लिया जाएगा। कुणाल, मैं ही तेरा आत्मविश्वास बन के रहूँगी। जय माँ।